कोली का विकेट हो या शेल मार्केट पटाक 30 सेकिंड में खबर डाउनलोड कीजे तक क्याव दुनिया भर में कोरुनकाल कई तरह के बदलावों का गवह बना है कामकाज का तरीका इस तोर में बदला है तो लेंदेन से लेकर भविश्य की जरुवतों और लोगों की सोच को भी ये दो साल काफी हद तक बदल चुके हैं ऐसे ही हमारे वीच करीब 60 साल से मौझूद रोबोट्स भी अब अलग अंदाज के साथ लोगों के साथ जुड़ने लगे हैं अभी तक निर्देशों के मुताबिक मेकैनिकल मशीन की तरह काम करने वाले रोबोट्स अंसान के ज्यादा करीब आने लगे हैं बदलते हालात में रोबोट भी तेजी से बहतर होते जा रहे हैं सामान खिसकाने के बजाए अब ये होम डिलिवरी के लिए सामान पैक करने लगे हैं अब तो रोबोट्स हाउस्पिटल में सर्जरी में भी लोगों की मदद कर रहे हैं करोना के बाद टेली मेडिसीन में रोबोट्स का इस्तमाल बढ़ गया है लेकिन मरीज के साथ काम कर रहे रोबोट को खास ट्रेनिंग की जरुवत होती है हालकि इंडिस्ट्री में पूरी तरह रोबोट का इस्तमाल अभी दूर की कोड़ी है मैनिफेक्ट्रिंग के शेतर में कार प्लांट टेजी से आधुरिक हुए है लेकिन सबसे ज्यादा एडवांस प्लांट में भी दस कामगारों के स्थान पर एक रोबोट ही है लेकिन इंसान के बिना फेक्ट्रियों की कलपना को बेमानी करार दिया जा रहा है क्योंकि रोबोट के इस्तमाल से लोगों की नौक्रियां नहीं जाएंगी रोबोट नौक्रियों को खत्म करने की जगा उन्हें ज्यादा स्किल्ड बनाकर इंडरिस्ट्री को विस्तार का मौका दे रहे हैं International Federation of Robotics के मुताबिक दुनिया में 30 लाख से ज्यादा इंडरिस्ट्रियल रोबोट्स हैं फिलाल तो लाखो रोबोट्स वेरहाउस में समान खिसकाने घर साफ रखने और ऑपरिशन में सर्जन की मदद करने का काम ही कर रहे हैं मुझे रहे हैं सब्सक्राइब कर दो लाख रहे हैं